ग्राम सेलूद के एक मकान में जहरीला सांप देखे जाने पर घर वालों सहित पड़ोसियों में हड़कंप मच गया। ग्रामवासियों द्वारा तत्काल स्नैक कैचर को बुलाया गया, जिसने काफी जद्दोजहद के बाद सांप को प्लास्टिक की बरनी में कैद कर लिया।
ग्राम सेलूद में जहरीले सांप को देखे जाने की घटनाएं आए दिन सामने आती हैं। इसी के तहत शनिवार को सेलूद निवासी विवेक कुमार वर्मा के निवास स्थान पर एक जहरीले सांप को देखा गया। सांप को घर में घुस कर बैठा देख घर वालों में हड़कंप मच गया। जहरीले सांप के होने की जानकारी मिलते ही आसपास के निवासी विवेक कुमार वर्मा के घर एकत्र हो गए। इसी दौरान किसी ग्रामवासी द्वारा bhilai निवासी स्नेक कैचर आकाश राव को फोन किया गया। जानकारी मिलते ही स्नेक कैचर आकाश राव अपने सहयोगी के साथ मौके पर पहुंचे और अथक प्रयास के बाद आखिरकार जहरीले सांप को प्लास्टिक की बरनी में कैद कर लिया। गौरतलब है कि इसके पूर्व भी आकाश राव जिले के विभिन्न स्थानों से जहरीले सांपों को पकड़ चुके हैं, जिसे कैद कर वे जंगलों में छोड़ दिया करते हैं। ग्रैंड ACN news के लिए संजय दुबे।